ROJGAR JSK में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार विद्यालय परीक्षा डीएलएड 2024-26 एप्लीकेशन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ऑफिशियल साइट का लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप देखिए इंपॉर्टेंट लिंक का आप सेक्शन देखने को मिल जाएगा। यहां से आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। यहां पर देखिए रजिस्टर न्यू कैंडिडेट वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया है। प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा डीएलएड पाठ्यक्रम के सत्र 2024-26 के नामांकन हेतु नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, आपको देखिए ऑनलाइन जो कि इसका स्टार्ट हो गया है 2 फरवरी 2024 से, जिसकी लास्ट डेट रहने वाली है 15 फरवरी 2024। प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के नामांकन हेतु मेधा सूची एवं संस्था की प्राथमिकता मेरिट कम चॉइस के आधार पर आपका जो इसमें सिलेक्शन होगा, मेरिट के बेसिस पर ही जो कि विद्यालय की सूची आपको दी जाएगी। अवधि की हम बात करेंगे, डीएलएड कार्यक्रम आपका देखिए 2 वर्ष का शैक्षिक योग्यता कोर्स रहने वाला है। शैक्षिक योग्यता की हम बात करेंगे, देखिए उच्च माध्यमिक मतलब टेन प्लस टू अथवा उसके समकक्ष परीक्षा आपको पास आउट होना होगा, कम से कम 50% के साथ डीएलएड पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए पात्र होंगे। तो आपके पास ट्वेल्थ पास है या उसके इक्विवेलेंट पास आउट है तो आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं जो कि आप रिजर्व कैटेगरी से या दिव्यांग हैं उस केस में आपको देखिए 5% जो कि छूट मिल जाती है। तीसरे पॉइंट की बात करेंगे, 50% अंकों के साथ मौलवी की परीक्षा पास करने वाले उर्दू अभ्यर्थी डीएलएड पाठ्यक्रम में नामांकन के पात्र होंगे। तो ये लोग भी जो कि एलिजिबल होंगे डीएलएड करने के लिए। फॉर्म को फिल करने से पहले एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन को अवश्य रीड कर लें। एज क्राइटेरिया की बात करेंगे, देखिए मिनिमम आपकी जो कि 17 साल जो कि एज होनी चाहिए, जो कि आपकी 1 जनवरी 2024 से आपकी आयु सीमा जो कि काउंट की जाएगी। अब यहाँ से हम फॉर्म के अप्लाई का प्रोसेस देखेंगे। जैसे ही आप ऑफिशियल साइट पे आते हैं, आपको यहाँ पे देखिए रजिस्टर न्यू कैंडिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, तो आपका रजिस्ट्रेशन पेज जो कि ओपन हो जाएगा। सबसे पहले नेम की बात करेंगे तो क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग अपना फुल नेम यहाँ पे जो कि फिल कर देंगे, नेम को जो कि कंफर्म कर देंगे, ईमेल आईडी फिल करेंगे, मोबाइल नंबर फिल करेंगे। यहाँ पे देखिए आपको पासवर्ड जनरेट करना है। पासवर्ड में देखिए एक आपका कैपिटल लेटर होना चाहिए, स्मॉल लेटर आप यूज करेंगे, नंबर की एंट्री करेंगे और एक स्पेशल कैरेक्टर आप जो कि यूज कर लेंगे। मैं डेमो पर्पज से बता रहा हूँ, आप अपना पासवर्ड कुछ इस तरीके से डिजाइन कर सकते हैं। उसके बाद देखिए पासवर्ड को कंफर्म करेंगे और रजिस्टर वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप रजिस्टर टैब पे क्लिक करते हैं, आपके देखिए मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी प्राप्त हो जाएगी। ओटीपी को हम फिल कर लेंगे। उसके बाद देखिए रजिस्टर वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा देखिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। फॉर्म को जो है कि लॉगिन करना है तो आपको यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर फिल करना है। जो आपने पासवर्ड डिजाइन किया था आप उसमें इस पासवर्ड को फिल कर देंगे। उसके बाद लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे।
हमारा फॉर्म देखिए लॉगिन हो चुका है। आपको कुछ इस तरीके से डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा please do not log out without save saving the form. तो फॉर्म को देखिए लॉग आउट करने से पहले एक बार जो कि फॉर्म को सेव आप अवश्य कर लेंगे। अब यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि B S E B unique I D number अगर आपके पास है तो आप इसमें फिल कीजिए, अन्यथा आप इसमें ब्लैंक्स भी छोड़ सकते हैं। वहीं सेलेक्ट स्टेट की बात करेंगे, अगर आप बिहार के मूल निवासी हैं तो अपने स्टेट का नेम जो किसमें से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप अदर स्टेट से फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो सबसे नीचे आएंगे, अदर स्टेट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे। नेशनलिटी में इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपको नेम देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे जो है कि मदर नेम को जो कि फिल कर देंगे, मदर नेम को जो कि कंफर्म कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो कि फादर नेम जो कि फिल कर देंगे, फादर नेम को जो कि कंफर्म कर देंगे। यहाँ पे देखिए कैलेंडर के माध्यम से जो कि आप डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे, सबसे पहले ईयर, तो आप अपना रियल और एक्चुअल डाटा फिल करें। मैं फॉर्म को सिर्फ डेमो पर्पज से फिल कर रहा हूँ। उसके बाद देखिए मंथ सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद डेट सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ जैसे ही आप इंटर करेंगे, आपका एज क्राइटेरिया यहाँ पे देखिए एक एक दो हज़ार चौबीस से कैलकुलेट होकर आपके सामने यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सेम जो कि डेट ऑफ बर्थ को जो कि यहाँ से कंफर्म करेंगे। डेट ऑफ बर्थ देखिए सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल या फीमेल जो भी आपका जेंडर है अपने अकॉर्डिंग जो इसे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि डोमिसाइल स्टेट ऑफ बिहार, अगर आप बिहार के निवासी हैं उस केस में आप यहाँ पे येस कर देंगे। यहाँ पे देखिए अपलोड का फाइल का आपको देखने को मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से जो कि आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो कि आप अपलोड कर देंगे। वहीं कैटेगरी की बात करेंगे, आप बिहार की किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे जनरल हो गया, ई डब्ल्यू एस हो गया या ई बी सी है तो ई बी सी आप सेलेक्ट करेंगे, बी सी है तो बी सी सेलेक्ट करेंगे, एस सी एस टी, तो आपकी जो भी कैटेगरी है आप अपने अकॉर्डिंग इस तरीके से जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जो है कि कैटेगरी को जो कि कंफर्म करेंगे। उसके बाद जो कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, जिसे जाति प्रमाण पत्र कहते हैं, चूज फाइल पे क्लिक करके आप उसे जो कि अपलोड कर देंगे। जैसे आप डॉक्यूमेंट को अपलोड करते हैं आपको यहाँ के व्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप अपना डॉक्यूमेंट जो कि देख सकते हैं। तो हमने देखिए डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिया है। अब यहाँ आपसे पूछा जाएगा अगर आप दिव्यांग हैं बिहार के तो आप उस केस में आप ये यस कर देंगे। दिव्यांगता का जो कि आप प्रकार बताएंगे, आपको यहाँ पे दिव्यांगता का प्रकार देखने को मिल जाएगा, इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद अपना दिव्यांग प्रमाण पत्र जो कि यहाँ पे अपलोड कर देंगे। अगर आप दिव्यांग नहीं है उस केस में आप यहाँ पे नो कर देंगे। Are you a dependent son, dependent unmarried daughter in service, retire या डिजीज, एक्स डिफेंस पर्सनल है तो उस केस में आप ये यस कर सकते हैं, अगर नहीं है तो सिंपली नो कर देंगे। दोबारा जो है कि उसे कंफर्म कर देंगे। यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि आपने क्लास ट्वेल्थ में जो कि उर्दू सब्जेक्ट एज ए पढ़ा हुआ है, अगर पढ़ा हुआ है तो यस करेंगे, अन्यथा यहाँ पे नो कर देंगे। फिर दोबारा जो कि उसे कंफर्म करेंगे। फैकल्टी की बात करेंगे, आपका साइंस था, आर्ट आर्ट्स था या कॉमर्स था, तो अपने जो कि फैकल्टी को जो कि कंफर्म कर देंगे। फैकल्टी को जो कि दोबारा जो कि कंफर्म रिकन्फर्म करेंगे।
फैकल्टी देखिए री इंटर करने के बाद आपसे यह पूछा जा रहा है कि आप जो क्लास ट्वेल्थ जो पास है उस केस में आप यहाँ पे यस करेंगे तो आगे वाला ऑप्शन देखिए डिसेबल हो जाएगा। आपको यहाँ पे देखिए इंटरमीडिएट और जो कि क्लास टेंथ मैट्रिक की जो कि आपको डिटेल फिल करनी पड़ेगी। वहीं अगर आप इंटरमीडिएट पास आउट नहीं है तो इस वाले ऑप्शन में जो कि आप नो कर देंगे और आपसे पूछा जा रहा है कि इंटर एग्जाम जो आपका अपियरिंग है उस केस में आप यहाँ पे यस कर देंगे। तो यहाँ पे आपको सिर्फ मैट्रिक की डिटेल जो कि आपको फिल करना पड़ेगा। हमारा देखिए इस केस में हमारा कंप्लीट है इंटरमीडिएट, तो हमने यहाँ पे यस कर दिया। यहाँ पे हमें मैट्रिक और इंटरमीडिएट दोनों की डिटेल जो कि फिल करनी है। सबसे पहले देखिए मैट्रिक डिटेल फिल करेंगे, अपने बोर्ड का नेम जो कि यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद रोल कोड, तो रोल कोड आपके मार्कशीट पे आपको देखने को मिल जाएगा, उसे फिल करेंगे। रोल नंबर जो कि फिल कर लेंगे। यहाँ पे पासिंग ऑफ ईयर, कब आपने क्लास टेंथ जो कि पास की थी, मैट्रिक पास की थी, उसकी डिटेल आप जो कि इस लिस्ट के माध्यम से जो कि फिल कर देंगे। ईयर ऑफ पासिंग, कितने नंबर आपको प्राप्त हुए तो उसे फिल करेंगे। डिवीजन आप बताएंगे, first division, second division, third division, तो आप अपने अकॉर्डिंग से जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जो कि परसेंटेज आपको बताना है तो परसेंटेज की एंट्री कर देंगे। यहाँ पे जो आपके क्लास टेंथ की मार्कशीट है उसे जो है कि पीडीएफ फाइल में यहाँ पे अपलोड और सेक्शन पे क्लिक करके उसे जो कि अपलोड कर लेंगे। अब इंटरमीडिएट की डिटेल फिल करेंगे। सबसे पहले बोर्ड का नेम फिल करेंगे। यहाँ पे आपके रोल कोड जो है आपकी मार्कशीट पे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद रोल नंबर की एंट्री कर देंगे। पासिंग ऑफ ईयर, तो इस कब आपने क्लास ट्वेल्थ जो कि पास किया था उसका ईयर जो कि आप इस लिस्ट के माध्यम से जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे कितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे उसकी डिटेल आप जो कि यहाँ पे फिल करेंगे और यहाँ पे आप बताएंगे फर्स्ट डिवीजन, सेकंड डिवीजन और थर्ड डिवीजन, उसकी एंट्री कर देंगे और अपने पास परसेंटेज को आप यहाँ पे फिल कर देंगे। परसेंटेज को देखिए फिल कर लेंगे। उसके बाद अपलोड वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट जो कि आप यहाँ से अपलोड कर लेंगे। आपको देखिए व्यू का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, आप वहां से जो कि व्यू करके देख भी सकते हैं। फिल एड्रेस डिटेल, यहाँ पर देखिए परमानेंट एड्रेस फिल करना है। सबसे पहले अगर आपका विलेज है तो आप विलेज की एंट्री यहाँ पे कर देंगे, पोस्ट की एंट्री आप यहाँ पे कर देंगे। यहाँ पे अपने डिस्ट्रिक्ट का नेम जो है कि फिल कर देंगे और यहाँ पे जो है कि स्टेट, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं आप उसे फिल कर देंगे। अगर आप अदर स्टेट से फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो अपने स्टेट का यहाँ पे नेम फिल कर देंगे और पिन कोड की एंट्री कर देंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस अगर आपका सेम है तो आप यहाँ पे चेक मार्क कर देंगे। ये वाला एड्रेस इसमें कॉपी हो जाएगा, अन्यथा आप अलग अलग भी फिल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आधार कार्ड नंबर आपको देना है जो कि आपका ट्वेल्व डिजिट का होना चाहिए, जो कि इसमें एंट्री आप कर देंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप देखिए इस वाले ऑप्शन को जो है कि चेक मार्क कर देंगे। आगे जो है कि देखिए आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, जिसकी डायमेंशन आपको यहाँ पे दी गई है। 20 के बी से 100 के बी के बीच में आपको फोटो रहना चाहिए जेपीजी फाइल में। वहीं सिग्नेचर की बात करेंगे जो आपकी 10 के बी से 50 के बी के बीच में रहना चाहिए जेपीजी फाइल में। यहाँ पे देखिए अपलोड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से फोटो सेलेक्ट करके अपलोड कर लेंगे। अपलोड का सेक्शन है, इस पर आप क्लिक करके सिग्नेचर को अपलोड कर लेंगे।
फोटो और सिग्नेचर देखिए अपलोड करने के बाद यहाँ पर देखिए सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका सारा डाटा जो कि सेव हो जाएगा। एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली, तो यहाँ पे जो कि आपका जो कि फॉर्म जो कि सेव हो चुका है। उसके बाद प्रीव्यू सेक्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए प्रिंट प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। चीजों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे, फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि ना हो। प्रिंट प्रीव्यू देखिए अच्छे तरीके से मिलाने के बाद आप जो कि पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि पेमेंट करने से पहले फॉर्म में आप जो कि करेक्शन कर सकते हैं। अगर आपको कोई त्रुटि लगती हो तो एडिट डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, वहां से जो कि आप फॉर्म को में जो कि करेक्शन कर सकते हैं। अब जो कि हमारा सारा डाटा ठीक है तो हम पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे देखिए पे रजिस्ट्रेशन फीस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी सात सौ साठ रुपये। यहाँ पे पे वाया सब पैसे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप पे हमें देखिए पेमेंट गेटवे पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया गया है। आपको यहाँ पे पेमेंट गेटवे पेज देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देखिए कार्ड के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई के माध्यम से, क्यूआर कोड को स्कैन करके आप फोन पे, गूगल पे से भी पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम कार्ड के माध्यम से पेमेंट करेंगे तो कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे देखिए इंटर कार्ड डिटेल, तो आपने एटीएम कार्ड का नंबर फिल कर देंगे, कार्ड होल्डर नेम फिल करेंगे, expiry date, CVV number, proceed to pay वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका जो है कि पेमेंट आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी प्राप्त हो जाएगी। ओटीपी को फिल करेंगे तो यहाँ से आपका पेमेंट जो कि प्राप्त हो जाएगा। यहीं से आपको जो है कि फाइनल प्रिंट देखने को मिल जाएगा, जिसे आप सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you for watching this video. Thank you दोस्तों।